जय माता के सभी भक्तों को, कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ कि सभी जो हैं सुरक्षित ही हैं और माँ जगत जननी माँ अम्बे की कृपा सदैव आपके ऊपर बनी रहे, दिल से कामना। तो आप सभी के प्यार से ही, माँ के आशीर्वाद से ही फिर एक नई वीडियो के साथ हाजिर हो गई हूँ। और आज की जो हमारी वीडियो है इसमें मैं आपको बताऊंगी कि अगर आप भी जो है साधना करते हैं और साधना के दौरान, साधना जैसे आपका मन है कि आप जो है अष्टमी पे साधना कर रहे हैं, नवमी पे साधना कर रहे हैं, या कि माता के कोई विशेष दिन जैसे कि चौदस पे आप साधना का जो है संकल्प ले रहे हैं, या फिर पूर्णिमा का दिन आपने चुन रखा है, किसी भी देवी देवता की अगर आप साधना कर रहे हैं और उस दौरान अगर आपके दीपक में भी अलग-अलग तरह की आकृतियां, अलग-अलग तरह के फूल बन रहे हैं, तो उनका क्या महत्व होता है और उन दिनों में जो बनने वाले फूल हैं उनका आपको क्या करना है। बहुत ही गुप्त रूप से आपको बताऊंगी, गुप्त तरीके की ये, ये जो है उपाय मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि उन फूलों का आपने क्या करना होता है और जब भी आपकी पूजा में इस तरह के फूल बनते हैं तो उन फूलों को संभाल कर क्यों रखा जाता है। आप मेरे साथ अंत तक बने रहना, तभी आपको सारी वीडियो समझ भी आएगी। और अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर Subscribe करें ताकि जो है आपको वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले ही पहुंच जाए, मिल जाए। क्या होता है, हमारी जो साधना, हम जिस भी देवी देवता की पूजा करते हैं, हर व्यक्ति यही चाहता है कि उस देवी देवता की अपार कृपा हमारे ऊपर हो, हमारा हर मनोकामना पूर्ण हो, हमारे हर कार्य जो है वो सुलभ हो जाए। जब भी कोई साधक या कोई भगत जो है माँ की या कोई बाबा की पूजा करता है, अपने देवी देवता की, अपने इष्ट देवता की पूजा करते हैं, तो उनके मन में ये भी भावना रहती है कि हमारे देवी देवता जो है हमें दर्शन भी दें। दर्शन जो है हमारे देवी देवता जब देते हैं जब आपकी सच्ची श्रद्धा हो और आपको कुछ ऐसे संकेत भी देवी देवता देते हैं जिसको कहते हैं कि deepakkibati में फूल बन रहा है। deepakkibati में जब फूल बनता है तो मान लीजिए कि आपकी जो पूजा है, आपकी जो साधना चल रही है, आप उस साधना में सक्सेस हो रहे हो, आपको उस साधना के दौरान जो है अनुभूतियां हो रही है, देवी माँ आपसे प्रसन्न है, आपके देवी देवता जो है जिसकी भी आप साधना कर रहे हैं वो आपकी साधना से प्रसन्न हो रहे हैं और वो ज्योत पे आते हैं। ज्योत पे ही हम जो है किसी भी देवी देवताओं की सात्विक शक्ति को जो है स्थान देते हैं। देवी देवता हमारी ज्योत पर ही आकर हमें जो है इन बातों का संकेत देते हैं कि वो आपसे प्रसन्न है या वो जो है आपकी साधना सुन रहे हैं, देख रहे हैं। अब होता है जब भी आपकी पूजा में दीपक में कोई भी आकृति का फूल बन रहा है, कमल की तरह फूल बन रहा है, चाँद की तरह फूल बन रहा है, नैना देवी की तरह फूल बन रहा है, दिल की शेप में फूल बन रहा है, या फिर आपका फूल जो है ऐसे कमल के जो पंखुड़ियाँ होती हैं या कमल की जो कली होती है उस तरीके से बन रहा है, तो समझ लीजिए कि आपको जो है देवी माँ, आपके देवी देवता आपसे प्रसन्न हो रहे हैं। आपने उसको क्या करना है, उस फूल को निकालना है, उठाकर जो है आपने एक छोटी सी कटोरी, या तो चांदी की हो, तांबे की हो, पीतल की हो आपकी कटोरी, उसमें इकट्ठे करते रहना है। जब भी आपकी जोत में फूल बने, जैसे कि आप नवरात्रि के दौरान अखंड जोत लगाकर बैठे हैं और अखंड जोत में भी फूल बन रहा है, तो उस ज्योति में से फूल को उठाइए और इकट्ठा करते जाइए, इकट्ठा करते रहिए और एक डिब्बी बना लीजिए, एक छोटी सी डब्बी ले लीजिए, उसमें आपने ये सारे इकट्ठे करने हैं या फिर उसी कटोरी में जिसमें आप इकट्ठे कर रहे हैं उसमें ही रखे रखिए। अब आपका जब भी कोई ऐसी मुसीबत आ जाए, जब भी कोई आपको कोई बड़े से बड़ा काम जो है अटक जाता है, अड़ जाता है, या आपके जो है वो चीज़ें हो ही नहीं पा रही है, आप अपनी पढ़ाई में सक्सेस नहीं हो रही है, नौकरी नहीं लग रही है, कोई टेस्ट देते हैं उस समय भी आप फेल ही हो रहे हो, तो आपको जो है ये जो हमारी रिंग फिंगर होती है, इस फिंगर से उस तिलक, उस जोत के जो फूल हैं उनको फोड़ना है, तोड़ना है और उनको जो है आपने तिलक लगाना है अपने मस्तक पर। छोटा सा तिलक यहाँ पर लगाइए, बड़ा भी लगा सकते हैं। अगर आपको लगता है कि पेपरों के दौरान आपको ये चीज़ें अलाउड नहीं होती हैं तो बिल्कुल छोटा सा तिलक आपने लगाना है अपने मस्तक पर। माता रानी का ध्यान करना है, ये प्रार्थना करनी है कि हमारे साथ हमारे जो देवी देवता हैं जिनकी हमने पूजा अर्चना की है, जिनकी जोत में हमारे फूल बना है, वो देवी देवता हमारे से आगे चले, हमारे कार्य को पूर्ण करें। अगर आपका कोर्ट का कोई केस चल रहा है, जमीनी विवाद चल रहा है, जमीन जो है वो आपकी हड़प जा रही है, या फिर आपकी जमीन का केस बहुत दिनों से चलता आ रहा है, तो थोड़ा सा वो जो आपका जोत का फूल बना है उसकी राख ले जाइए, उसको अपनी ज़मीन में छिड़क दीजिए। इससे भी आपका कार्य जो है वो माता रानी की कृपा से पूर्ण होगा। बहुत सिद्ध और जो है ये जो हमारी जोत में फूल बनते हैं ये बहुत ही काम की चीज़ें होती हैं जो हमें पता ही नहीं होता है, जिनका हम जो है मिसयूज़ कर देते हैं या फिर हम जो है बहती दरिया में बहा देते हैं, या फिर हम पूजा के स्थान में जैसे पूजा के जो हमारा सामग्री होती है उसमें ही सहला देते हैं। ऐसे नहीं करना है, आपको इनको इकट्ठा करके रखना चाहिए। ये आपके लिए बहुत ही कारीगर और बहुत ही उपयोगी होते हैं। बच्चे को नज़र लग रही हो तब आप उसको टीका लगाइए, कान के पीछे तिलक लगाइए, नज़र उतर जाएगी, नज़र कभी छू भी नहीं पाएगी। और जो है अगर आप कोई नया वाहन लेते हैं, नई गाड़ी ले रहे हैं, गाड़ियों का आपका व्यापार है, तो उन गाड़ियों पे भी आप छोटा-छोटा तिलक जो है इस सिंदूर से लगा सकते हैं। इसका आपको बहुत ज़्यादा लाभ मिलेगा, आपके कार्य में कभी भी कोई भी अड़चन नहीं आएगी, सभी के सभी कार्य आपके पूर्ण हो जाएंगे। तो ये वीडियो बनानी बहुत ज़्यादा अनिवार्य थी। सभी लोग, जो लोग जो हैं आपके पूजा के जो फूल बन रहे हैं उनको अगर बहते हुए दरिया में बहा देते हैं तो आज से इकट्ठा करना शुरू कर दीजिए। आपके लिए बहुत ही ज़्यादा उपयोगी और कारीगर और आपके कार्य को पूर्ण करने वाली ये जोत होती है। जोत का हमेशा ध्यान रखिए, जोत जब भी लगाएं, कैसे लगाई जाती है इस पे भी मैंने वीडियो बनाई हुई है। अखंड जोत का क्या नियम होते हैं ये भी मैंने बता रखा है, तो आप उन वीडियो को भी जरूर देख लीजिए। चैनल को अभी तक Subscribe नहीं किया है तो कर लीजिए। चलिए, जय माता।